और आखिरकार भारत के दबाव के आगे LSE पर चीन जुकी गया। चीन ये भारत के साथ पुरानी स्थिती में सैनिकों के गश्ट पर सहमती जाहिर की है। इसे भारत की बड़ी कूटनितिक जीत माना जा रहा हैं देखिए एक रिपोगूट। इस फैसले के तैद भारत और चीन, देफसांग और डेमचोक सहित वास्त्विग ने तरण रेखा पर फिर से गश्ट सुरू करने पर राजी हुए हैं। यानि अब वो भारती सैनिकों को नहीं रोकेंगे जैसा कि वो 2020 से लगातार करते चले आ रहे हैं। मई 2020 में सीमा पर तनाव पैदा होने के बास ते भारत चीन के सैनिकों की गश्ट पर सहिमती को सकारात्मत तोर पर देखा जा रहा है। हाला के सैन ने गतिरोध को लेकर किसी भी तरह के संजोते के ना होने पर भी सवाल उट रहे हैं। आरोप लगाये जा रहे हैं कि आईसी सहमती मोदी और जिन्पिंग की इसी सप्ता ब्रिक्स शिकर सम्मेलन में मुलाकात को सुविधा जनक बनाने के लिए किया गया है। मामले पर वैसी की भी सीधी नजर है। युनोंने सोचल मीडिया पर इस बारे में पोश्ट कर अपनी चिंता जाहिर की है। चीन संजोता करके पलट जाने के चरित्र को लेकर बदनाम है। इसलिए उसकी सहमती अभी भी शत के घेरे में है।